अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। Welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आप cream highlighter, glow cream, cream primer, आप जो भी कह सकते हैं उसको आप घर में कैसे बना सकते हैं। काम सिर्फ सबका एक ही होगा कि वो ग्लो प्रोवाइड करेंगे। आप उसे ऐसे भी लगा के बाहर जा सकते हैं स्किन पे, चाहे तो आप foundation के ऊपर भी आप लगा सकते हैं। बहुत से उसके बेनिफिट्स हैं, सारे आपके साथ शेयर करूंगा इस वीडियो में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने कोई सा भी कंटेनर या ले लेना है, क्रीम की डिब्बी आपने ले लेनी है, कुछ भी आप ले सकते हैं यहाँ पे, जिसमें आप ये strobe cream या highlighter लिक्विड या cream highlighter, glow cream, जो भी आप कह लें, एवरीवन है ये। तो highlighter यहाँ पे मैं यूज़ करूँ, आप देख रहे हैं एक मेरे पास है white and gold mix highlighter जो है वो साइड पे पड़ा है। उसके बाद फिर मैंने थ्री शेड्स वाला highlighter लिया है, then eye shadow palette लिया है। तो सबसे पहले मैं वाइट वाला जो highlighter है ना हमारा, वो मैं इसमें ऐड करूँ। एक मैंने पेपर लिया है, उस पर स्पूली ब्रश के साथ स्क्रैच करके डाल रहा हूँ उस पेपर के ऊपर। इस पेपर का भी फ़ायदा आपको बताऊँगा कि क्या होगा। और फिर यहाँ पे मैं ये पैलेट यूज़ कर रहा हूँ, इसमें से ये मैं डार्क जो शेड है थोड़ा सा महरून कलर का, ये मैं शेड इसमें ऐड कर रहा हूँ। और उसके बाद ये ऑरेंज कॉपर सा शेड है, इसे भी मैं ऐड कर रहा हूँ। फिर गोल्डन शेड इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ। ये तीन शेड ऐड करने के बाद उसके बाद फिर मैं जो तीन highlighter वाली पैलेट है उसमें से गोल्डन शेड ले रहा हूँ जो कि थोड़ा शार्प गोल्डन है। उसके बाद लाइट बेबी पिंक सा ले रहा हूँ, फिर वाइट कलर का भी ऐड कर दिया। यानी सारे मैंने highlighter ऐड कर दिए हैं। उसके बाद फिर इनको मैं थोड़ा सा चॉप कर लूँगा ऐसे, क्योंकि इनके चंक्स होते हैं ना, वो बिल्कुल भी चंक्स ना रहे, पाउडर फॉर्म में बन जाए। अच्छे से आपने इसे क्रश कर लेना है, चॉप भी कर लेना है, बारीक बारीक कर लेना है। और उसके बाद अगेन कंटेनर में लेके इसके अंदर मैं ऐड करूँगा। ये पाउडर ऐड करने से पहले इसमें मैं ऐड करूँगा एलोवेरा जेल। आप प्राइमर भी ले सकते हैं। एलोवेरा जेल जो है वो हर घर में इजीली अवेलेबल होती है, प्राइमर भी होता है, लेकिन मैं आपके काम को आसान करने के लिए एलोवेरा जेल इसमें ऐड कर रहा हूँ। तो एलोवेरा जेल है जो वो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा हाफ टी स्पून, आप वन टीस्पून भी ले सकते हैं या जितना भी आप लेना चाहें अपने क्रीम के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून इसमें यूज़ करूँ, वन फोर्थ टी स्पून यूज़ करूँ, बिल्कुल थोड़ी सी, क्योंकि मुझे ज़्यादा नहीं बनानी थी, थोड़ी सी strobe cream बनानी थी। और फिर हमने जो ये क्रश किए हुए highlighter हैं इसके अंदर हम ये ऐड कर देंगे। और यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि मैंने यहाँ पे पेपर क्यों लिया है। इसको ना हम फोल्ड करके ऐड करेंगे ताकि हमारा जो है वो highlighter नीचे ना गिरे।
तो आपने बिल्कुल ध्यान से ऐड करना है। वो मेरा थोड़ा सा गिर गया लेकिन no issue. Aloe vera gel के साथ या प्राइमर के साथ आपने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका ऐसे मिक्स करना है कि ये पेस्ट बन जाए, बिल्कुल भी इसके चंक्स अंदर बाकी ना रह जाए, इतना वेल आपने मिक्स कर लेना है। और उसके बाद आपने कोई सा भी मॉइस्चराइज़र लेना है, लोशन लेना है। अपनी विंटर्स में भी ये चल सकता है, समर में भी। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप फिर वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र यूज़ करें, अगर ड्राई स्किन है तो फिर आप कोई भी ऑयली फॉर्म में मॉइस्चराइज़र ले सकते हैं। मैं जो मॉइस्चराइज़र यूज़ करूँ ये बिल्कुल भी ग्रीसी चिपचिपा ऐसा इफ़ेक्ट नहीं देता, मतलब ये सर्दियों में भी यूज़ हो जाता है और गर्मियों में भी ये आम स्किन पे, नॉर्मल स्किन पे ये चल सकता है। तो यहाँ पे मैं ये वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रहा हूँ और फिर मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगा ताकि मॉइस्चराइज़र और जो highlighter था वो आपस में अच्छे से मर्ज हो जाए, मिक्स हो जाए, एक क्रीम फॉर्म में आ जाए। अब मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाऊंगा कि ये कैसी बनी है और इसका रिज़ल्ट कैसा आता है। अप्लाई करके दिखाऊंगा और चेक भी कराऊंगा, आपको दिखाऊंगा इसका रिज़ल्ट। यहाँ पे जी मैं अप्लाई कर रहा हूँ, माइनर से पहले मैंने क्वांटिटी लिया थोड़ी सी, इसको मैं फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करूँगा और आपको इसका शाइन और ग्लो दिखाऊंगा कि कितना ये शाइन करता है। इसे आप glowing primer कह सकते हैं, glowing cream कह सकते हैं, कुछ भी। ये बाज़ार में जो होती है ना बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं और उनका रिज़ल्ट भी अच्छा होता है, लेकिन उनकी क्वांटिटी जो होती है ना वो बहुत ज़्यादा कम होती है और जल्दी ख़त्म हो जाती हैं। तो इसीलिए मैं आपको अफोर्डेबल प्रोडक्ट से घर में बनाना सिखा रहा हूँ ताकि जो आपकी वेस्ट पैलेट होती हैं आप उन्हें किसी यूज़ में लाना चाहते हैं तो आप इस तरह से यूज़ में ला सकते हैं। तो ये जी आप देख सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा किया करें, अपनी राय दिया करें कि अगर कुछ पूछना चाहते हैं तब भी कमेंट्स बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बार बार मिल सके। तो अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।